Dear students, very welcome back in desi Kaksha. और आप लोग कैसे हैं डियर? आई होप आप लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे, है ना। तो यार आज मैं जो है पाँच से छः क्वेश्चंस की सीरीज आपके लिए लेकर आया हूँ, फिर से सुपर फाइव सिक्स क्वेश्चन। और इस क्वेश्चन में हम लोग केवल और केवल स्पीड रेलगाड़ियों पे बात करेंगे, ठीक है, कि रेलगाड़ी के क्वेश्चन अगर कल को आपके सामने आए तो आप उन सारे क्वेश्चंस को कैसे डील करोगे। ओके, तो चलो ठीक है, आपकी स्क्रीन पे जो सबसे पहला क्वेश्चन है डियर वो ऑलरेडी है। अब आप इसको देखिए, आप इसको देखिए और इस पे आप अपना बेस्ट ट्राई करिए, अपना बेस्ट ट्राई करिए। देखिए तो क्या करा कि यदि एक रेलगाड़ी किसी खंभे को 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से 30 सेकंड में पार करती है तो रेलगाड़ी की लंबाई क्या होगी। अब ये क्वेश्चन अपने आप में एक बेहतरीन है, कोई भी बच्चा जो इंग्लिश मीडियम से है वो बच्चा भी इस क्वेश्चन को ऑलरेडी कर, है ना, इत्मीनान से पढ़ सकता है। देखिए, if a train crosses a pole in 30 seconds with the speed of 60 kilometre per hour then the length of the train will be, तो उस ट्रेन की लेंथ क्या होगी। ओके डियर, अब इस क्वेश्चन को थोड़ा सा विजुअलाइज करिए। एक मान लीजिए ये आपका पोल है, ओके, और इधर से एक ट्रेन आ रही है। अब जरा आप सोचो डियर कि ये ट्रेन जो है, ये ट्रेन इस खंभे को कब पार करेगी? जब उसका ये पीछे वाला पार्ट बिल्कुल यहाँ पे आ जाए, ओके, तब जाके ये ट्रेन जो है, अगर आप इसको ट्रेन मानते हो, अगर आप इसको ट्रेन मानते हो तो ओके। अब आप खुद ये बताओ कि इसका मतलब ये हुआ कि इस पोल को पार करने में जो टाइम लग रहा है वो टाइम कितना है, पहले तो आप ये देख लीजिए। तो भैया वो टाइम जो है वो टाइम है थर्टी सेकेंड, ओके। और यहाँ पे आपको जो स्पीड दी गई है डियर, जो आपको स्पीड दी गई है वो स्पीड कितना दी गई है, सिक्सटी किलोमीटर पर आवर। तो सबसे पहले आप सिक्सटी किलोमीटर पर आवर को क्या करो कि आप इसको मीटर पर सेकंड में बदल लो, और मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए आप जानते हैं पाँच बटे अट्ठारह से आपको गुणा करना पड़ेगा, ओके। अब चलो फटाफट से इसको मल्टीप्लाई कर लो, छः से काट दो, छः को सिक्स थ्री जा एटीन और सिक्स टेन जा, यहाँ पे हो जाएगा टेन फाइव जा fifty, fifty upon three metre per second. अब ये बताओ कि अगर किसी ट्रेन की चाल डियर अगर वो fifty by three metre per second हो तो वो तीस सेकेंड में कितना दूर जाएगी। इसका मतलब डिस्टेंस, ओके, तो आप डिस्टेंस निकालो। डिस्टेंस इज इक्वल टू क्या होता है, यानी दूरी बराबर क्या होता है, दूरी बराबर होता है चाल अपान में बटे में दूरी बराबर चाल बटे दूरी बराबर चाल गुणे समय डियर, चाल गुणे समय। ओके, हाँ, चाल गुणे समय। अब ये बताओ जरा कि चाल कितनी है, पचास बटा तीन, और समय कितना दिया गया है। समय यहाँ पे देखो जरा कितना दिया गया है, समय आपको दिया गया है थर्टी सेकेंड्स। कितना दिया गया है, थर्टी सेकेंड्स। ये देखो थर्टी सेकेंड, तो यहाँ पे आप थर्टी से मल्टीप्लाई कर दो। चलो थ्री वन जा थ्री, थ्री टेन जा, तो ये हो गया आपका कितना, पाँच सौ मीटर। यानी ट्रेन की जो लंबाई आई डियर वो कितनी आई, पाँच सौ मीटर। तो देखो जरा इसमें कौन सा ऑप्शन सही है, तो ये वाला ऑप्शन यानी ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका करेक्ट है। ओके, तो मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन आपको बहुत ही प्यारा लगा होगा। यहाँ से एक चीज़ और मैं आपको बता दूं डियर, वो ये है कि दो बातें होती हैं। पहली बात ये होती है कि जब किसी भी चाल को हम मीटर पर सेकेंड में बदलते हैं तो उसको हम लोग पाँच बटे अट्ठारह से गुणा करते हैं। और दूसरी बात, अगर हम किसी चाल को किलोमीटर प्रति घंटा में बदलते हैं तो हम लोग अट्ठारह बटे पाँच से गुणा करते हैं। ये दो इन्फॉर्मेशन आपको अपने पास रखनी है और साथ में तीन फार्मूले और आप अपने पास रख लीजिए। पहला फार्मूला होता है समय निकालने का, कि भाई समय बराबर क्या होता है, तो समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। अब यहीं से आप दो फार्मूले और बना लेंगे। वो दो फार्मूले कौन से, एक दूरी बराबर जो अभी अभी आप लोगों ने निकाला क्या, चाल गुणे चाल गुणे समय। और तीसरा फार्मूला, तीसरा फार्मूला क्या, समय निकाल लिया, दूरी निकाल लिया, अब आप चाल भी निकाल लो। तो भाई चाल बराबर क्या होगा, चाल बराबर होता है दूरी बटा समय। ठीक है, तो ये तीन फार्मूले ये और प्लस साथ में एक ये और एक ये इन्फॉर्मेशन। बाकी तो ये सवाल आपको कैसा लगा ये आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। ओके डियर, तो मेरे ख्याल से ये पहला क्वेश्चन जो पहला टास्क था आपका वो बिल्कुल कंप्लीट हुआ। I hope सारे बच्चों को ये बात समझ में आई होगी। अब चलिए हम लोग लेते हैं अपना अगला क्वेश्चन। ओके डियर, चलो हाँ तो डियर दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, ये है आपका क्वेश्चन नंबर सेकेंड। ओके रुकिए, पहले हम इस फ्रेम को सेट कर लेते हैं। हाँ ओके, यहाँ पे देखिए ये है आपका क्वेश्चन नंबर सेकेंड। क्या कह रहा है ये, कह रहा है कि भाई दो रेलगाड़ियों की चाल छः अनुपाते सात के अनुपात में है। यदि दूसरी रेलगाड़ी चार घंटे में तीन सौ चौंसठ किलोमीटर चले तो पहली रेलगाड़ी की चाल क्या होगी। ओके, अगर आप इसी को इंग्लिश में सुनना चाहें तो बिल्कुल आप सुन लीजिए। क्या कहेंगे, आप कहेंगे कि the speed of a two trains are in the ratio six ratio seven. If the another train If the another train covers 364 kilometre in 4 hours, if we go, what is the what is the speed of the first train? Okay, तो आपको क्या करना है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। आप मान लीजिए कि ट्रेन की जो स्पीड है ना, ट्रेन की जो स्पीड है वो यक्स है। क्या है? यानी कि चाल, चाल आप मान लो कि यक्स है। तो ये बताओ जो पहली ट्रेन है, पहली, उसकी चाल क्या हो जाएगी? तो आप बोलोगे भैया छः यक्स हो जाएगी। अच्छा ये बताओ दूसरी ट्रेन की चाल क्या हो जाएगी? तो आप बोलोगे भैया सात एक्स हो जाएगी। ओके, ये बात तो क्लियर हो गई। अच्छा ठीक है, अब ये कह रहा है कि दूसरी जो रेलगाड़ी है वो चार घंटे में छः सौ चौंसठ किलोमीटर चलती है। इसका मतलब अगर दूसरी की, अगर दूसरी वाली रेलगाड़ी की हम लोग चाल की बात करें तो अभी-अभी हम लोगों ने जाना था कि चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय, यानी कि तीन सौ चौंसठ बटा कितना, चार समय। तो चार से काटिएगा कितना होगा, चार नवा छत्तीस और चार एक अन्य चार, यानी नाइन्टी वन क्या किलोमीटर पर आवर। इसका मतलब ये हो गया दूसरी वाली ट्रेन की चाल, जिसकी चाल हम लोगों ने सात यक्स मानी थी, सात यक्स की वैल्यू कितनी हो गई, नाइन्टी वन। इसका मतलब यहाँ पे लिखिए आप seven x is equal to ninety one. तो आप बोलोगे भैया यक्स इज इक्वल टू, तो आप कहोगे नाइन्टी वन अपान सेवन, यानी सेवन वन जा सेवन और सेवन वन जा सेवन और सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। इसका मतलब x की वैल्यू जो आ गई वो आ गई थर्टीन। अब आपसे क्या पूछ रहा है, तो पहली रेलगाड़ी की चाल यानी कि what is the speed of the first train, तो यानी सिक्स एक्स की वैल्यू अब आपको निकालनी है। तो सिक्स एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सिक्स इंटू थर्टीन, यानी कितनी हो जाएगी, थर्टीन सिक्स जा सिक्सटी, कितना हो जाएगा, थर्टीन सिक्स जा seventy eight kilometre per hour. Okay, तो ये हो गया आपका परफेक्ट आंसर। ओके, तो आपको करना कुछ नहीं था, बस केवल आपको क्या करना था कि भाई आप यहाँ पे जो ये रेशियो दिया गया है, जो अनुपात दिया गया है, उसको आप x मान लेते, तो पहले ट्रेन का आपका आना, पहले ट्रेन की चाल हो जाती छः एक्स और दूसरे ट्रेन की हो जाती सात एक्स। बस आराम से अब आप निकाल सकते थे। ओके, तो इस क्वेश्चन में बिल्कुल दम नहीं था। और अगर किसी बच्चे को ये क्वेश्चन टफ लगा हो तो मेरे ख्याल से टफ तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि इतना सिंपल क्वेश्चन था। It was a too easy question. Okay dear, हाँ, तो बिल्कुल मेरे ख्याल से इस क्वेश्चन को बच्चों ने बिल्कुल एंजॉय किया होगा। आपको ये क्वेश्चन कैसा लगा डियर, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताया करो, ठीक है। हाँ, इसीलिए देखो मैं आपके लिए बिल्कुल स्लाइड वगैरह सेट कर दिया हूँ मस्त सी एकदम। ओके, हाँ, तो चलो ठीक है, तो अब हम लोग चलते हैं अपने तीसरे क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं कि चाल दूरी और समय का ये तीसरा क्वेश्चन हमारा कौन सा है। ओके डियर, चलो हाँ तो डियर, तीसरा क्वेश्चन भी रेलगाड़ी से ही संबंधित है, यानी चाल, दूरी और समय से ही संबंधित है डियर। अब आप देखिए कि ये ट्रेन का क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है और आप उसका क्या जवाब देंगे। कह रहा है कि एक, कह रहा है कि एक रेलगाड़ी, एक रेलगाड़ी चार क्रमिक तीन किलोमीटर दूरियों को, इसका मतलब तीन किलोमीटर, तीन किलोमीटर, तीन किलोमीटर, तीन किलोमीटर, ठीक है, यानी चार बार है, यानी तीन किलोमीटर की एक दूरी है, फिर तीन किलोमीटर की एक दूरी है, फिर तीन किलोमीटर की एक दूरी है और फिर तीन किलोमीटर की एक दूरी है, ये चार बार है। पहली बार वो दस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से और दूसरी बार वो बीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, तीसरी बार वो तीस किलोमीटर और चौथी बार वो साठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उसको तय करता है। देखो गति में तय करता है। उक्त दूरियों में उसकी औसत गति क्या होगी? इसका मतलब आपसे क्या पूछ रहा है, औसत चाल पूछ रहा है, ठीक है। इंग्लिश में भी पढ़ लीजिए। अ ट्रेन, एक मिनट, ए हाँ थोड़ा सा ऐसे, हाँ देखिए क्या कह रहा है कि, ओहो हो क्या रहा भाई, हम्म, यहाँ पे देखिए, a train covers four successive three kilometres, ठीक है, इट कवर्स डिस्टेंस विद, ठीक है, distance with speed of ten kilometre per hour, okay, twenty kilometre per hour, thirty kilometre per hour and sixty kilometre per hour respectively. What is, what is his average speed over the, over the said distance. अब देखिए क्या करना, सबसे पहली बात तो आप ये जानिए डियर कि औसत चाल क्या होता है। औसत चाल, औसत चाल जो होता है डियर वो होता है कुल चली गई दूरी, याद रखिएगा, कुल चली गई दूरी अपान में बटे में कुल समय, कुल समय। तो आपको एक बात तो क्लियर हो चुकी है कि कुल चली गई दूरी कितनी है, तीन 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 तीन, यानी कितना, बारह। अपान में कुल समय, समय बराबर, अब देखिए पहले में, अब इधर आइए, पहले में कितना समय लगा जरा हमें ये बताइए। तो पहले में लगा समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल, तो तीन बटा दस, ओके। दूसरे में कितना समय लगा, तीन बटा बीस। तीसरे में कितना लगा, तीन बटा तीस, और चौथे में कितना लगा, तीन बटे साठ। ये बात समझ में आई कि नहीं? अरे भाई देखिए ना, पहले में साठ किलोमीटर, इसमें देखिए दस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से आ रहा है, इसमें बीस, इसमें तीस, इसमें साठ।
तो दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल, यहाँ पे देखिए दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल, दूरी बटे, ये समय हो गया। तो यहाँ से इसका आप एलसीएम ले लीजिए, आ जाएगा आपका कितना साठ, यहाँ से हो जाएगा ये तीन तरीक का नौ, यहाँ से छः, तीन छः अट्ठारह, सॉरी भाई यहाँ अट्ठारह होगा, और यहाँ से, यहाँ से नौ होगा, प्लस यहाँ से छः होगा, और यहाँ से तीन होगा। अब देखिए कितना हो गया, छः तीन नौ, नौ अट्ठारह दूना छत्तीस, बोले तो छत्तीस बटा साठ, ये लगा आपका कुल, ये हुआ आपका कुल समय। तो चला फिर से इधर आइए, औसत चाल बराबर आपका क्या हो जाएगा, औसत चाल यानी कि एवरेज स्पीड आपका क्या हो जाएगा, कुल चली गई दूरी यानी बारह और बटे कुल समय यानी छत्तीस बटा साठ। और आप इतना तो होशियार हो गए हो कि भाई जब बटे का बटे होता है तो ये ऊपर चला जाता है, इसका मतलब ये साठ यहाँ चला जाएगा। अब देखो चला बारह एक अन्य बारह, बारह तिया छत्तीस और तीन एक अन्य तीन, तीन दूना, यानी कि ये हो जाएगा बीस किलोमीटर प्रति घंटा। यानी आपका जो आंसर आया डियर वो आया बीस किलोमीटर प्रति घंटा। अब सुनिए ध्यान से, इसमें मेन या ख़ास बात क्या थी जो आपको ध्यान देने वाली थी, वो ख़ास बात ये थी डियर कि औसत चाल जब भी कभी आपसे निकालने को कहे, औसत गति या औसत चाल या इंग्लिश वाले बच्चे एवरेज स्पीड अगर निकालने को कहे, तो आप करिएगा क्या, कुल चली गई दूरी बटे कुल समय यानी total distance covered upon total time taken. Okay, हाँ, तो मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन भी आपका ज़बरदस्त हो चुका होगा और मेरे ख्याल से बहुत सारे बच्चों ने तो भाई सही जवाब मुझसे पहले ही दे दिया होगा। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है डियर? इसमें से आपका फोर्थ नंबर ऑप्शन जो कि है बीस किलोमीटर प्रति घंटा, ये आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ओके डियर, हाँ, तो आई थिंक ये क्वेश्चन आपको प्यारा लगा होगा, ज़बरदस्त लगा होगा। आपको ये क्वेश्चन कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट करके बताएं। अब हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर पे। ओके, चलो बच्चा पार्टी। हाँ तो डियर आपकी स्क्रीन पे चौथा क्वेश्चन है, उस चौथे क्वेश्चन के लिए आप बेहतरीन प्रयास करिए। तो सबसे पहले आप वीडियो को तो पॉज कर दो यार, ठीक है, क्योंकि जैसे ही आप वीडियो को पॉज करेंगे तुरंत के तुरंत आप अपना ट्राई करेंगे। ओके, तो मेरे ख्याल से सबसे पहले आप वीडियो को पॉज करिए और अपना ट्राई करिए। ओके, क्योंकि जब आप अपना बेस्ट ट्राई करते हो डियर ना, तभी मज़ा आता है यार, तभी वास्तव में मज़ा आता है। तो चलो ठीक है, और देखते हैं कि कितने बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट ट्राई किया था और कितने बच्चों ने ये क्वेश्चन नहीं कर पाए। ओके, चलो आओ देखते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन पढ़िए, क्या कह रहा है कि एक रेलगाड़ी स्टेशन ए से स्टेशन बी तक 20 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाती है तथा वापस स्टेशन बी से स्टेशन ए तक 30 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से आती है, तो पूरी यात्रा में रेलगाड़ी की औसत चाल क्या होगी? Same question in English language. A train travels 20 kilometre per hour, actually यहाँ पर आवर होगा, 20 kilometre per hour from station A to station B and comes back from station B to station A at the speed of 30 kilometre per hour. Okay, what is the average speed of the train for the whole journey? अब देखिए, सबसे पहले इस क्वेश्चन को आप विजुअलाइज करिए डियर, ओके, क्योंकि जब आप इस क्वेश्चन को विजुअलाइज करेंगे ना तभी आपको ये क्वेश्चन समझ में आएगा। मान लो ये स्टेशन ए है और यहाँ से आपने चलना शुरू किया, ये है स्टेशन बी, इसके बीच की दूरी हम मान लेते हैं एक्स। कितना मान लेते हैं? एक्स। ओके, अब जाने जाते समय 20 किलोमीटर प्रति घंटा और आते समय 30 किलोमीटर प्रति घंटा, इसका मतलब जाने में जो समय लगा, जाने में जो समय लगा वो दूरी बटे चाल, यानी कि दूरी बटा यानी एक्स बटा 20, और आने में जो समय लगा, आने में, आने में जो समय लगा वो दूरी बटा चाल, यानी कि भाई जाने में एक्स तो आने में भी एक्स, तो कितना हो जाएगा एक्स बटा 30। तो कुल समय कितना लगा, कुल समय बताइए तो बच्चा, कुल समय हो जाएगा आपका एक्स बटा बीस प्लस एक्स बटा तीस। इसका मतलब तीस और बीस का लासा आ जाता है आपका साठ, यहाँ पे तीन एक्स और यहाँ पे दो एक्स, बोले तो पाँच एक्स बटा साठ, ये लगा कुल समय, इतना घंटा। अब आ जाओ औसत चाल, यहाँ पे क्या पूछा, औसत चाल, तो भैया औसत चाल बराबर अभी बताया था, औसत चाल बराबर कुल चली गई दूरी, कुल दूरी बटे कुल समय। तो कुल दूरी कितना है भाई, x जाने में x आने में कितना हो जाएगा दो एक्स, कितना हो जाएगा दो एक्स, और कुल समय पाँच एक्स बटा साठ। अब आपको पता भैया बटे का बटे जब होता है तो बटा ऊपर चला जाता है, इसका मतलब ये ऊपर चला जाएगा सिक्सटी, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे ऊपर आ जाएगा सिक्सटी, तो ये गया इससे पाँच एक करने पाँच बारह, और बारह दूना आ जाएगा आपका चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा। तो इस क्वेश्चन की जो सबसे खास बात थी वो क्या थी, क्या कोई हमें बताएगा? बिल्कुल, वो खास बात ये थी डियर कि आपको सबसे पहले दूरी को x मानना पड़ेगा, x जाने में और x आने में। ओके, जब आप इतना मान लिए तो जो सबसे खास फार्मूला है इसका क्या, औसत चाल का, औसत चाल का वो आपका है कुल चली गई दूरी बटे कुल समय। बस आपका यहीं पे पूरा का पूरा सवाल ही खत्म हो जाता है। वैसे ये क्वेश्चन बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है।
ओके डियर, तो इस क्वेश्चन को बिल्कुल आप मिस ना करें और इस क्वेश्चन पे आप बिल्कुल स्टार लगा सकते हैं क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन था, इस पे आपको प्रयास करना चाहिए। चलिए अब हम लेते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन और वो है सुपर फाइव का last fifth question. Okay dear, चलिए देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। हाँ तो डियर, जो लास्ट क्वेश्चन है that is question number five. कौन सा है डियर? क्वेश्चन नंबर फाइव। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव आपकी स्क्रीन पे आ चुका है और इस क्वेश्चन को सबसे पहले आप बेहतरीन ढंग से सॉल्व करने की कोशिश करिए। ओके, चलिए क्या कहता है ये क्वेश्चन? कह रहा है कि दो रेलगाड़ी की चाल क्रमशः तीन अनुपाते दो के अनुपात में है। यदि दूसरी रेलगाड़ी चार घंटे में चौंसठ किलोमीटर चले तो पहली रेलगाड़ी की चाल बताओ। ओके, इंग्लिश में यही क्वेश्चन अगर आपको सुनना है तो सुनिए। The speed of two trains are in the ratio of three ratio two. If another train covers 64 kilometre in four hours, if we go, what is the speed of the first train? Okay, बिल्कुल जैसा कि क्वेश्चन नंबर सेकंड था डियर, बिल्कुल वैसे ही ये क्वेश्चन है। और मेरे ख्याल से अगर इस क्वेश्चन को पॉज किया जाए और पॉज करने के बाद आप खुद ट्राई करें तो मैक्सिमम बच्चे आराम से ट्राई कर लेंगे। क्यों? इसलिए क्योंकि ऐसा क्वेश्चन हो चुका है। ओके, तो चलो देखते हैं कि क्या होगा इसका सोल्यूशन। ओके, तो सबसे पहले आप डियर क्या करो कि स्पीड जो है ना, स्पीड यानी कि चाल, आप इसको मान लो ना एक्स। तो ये बताओ तो पहली ट्रेन की चाल जो होगी वो कितनी हो जाएगी? थ्री एक्स, क्योंकि यहाँ देखो ना यार। और दूसरी ट्रेन की जो चाल हो जाएगी डियर वो हो जाएगी टू एक्स। अब दूसरी के बारे में इंफॉर्मेशन दिया गया कि भाई चार घंटे में चौंसठ किलोमीटर जाती है, इसका मतलब सेकंड की जो चाल है वो कितना है? चौंसठ बटे चार, बोले तो सोलह किलोमीटर प्रति घंटा। ओके, और ये किसकी वैल्यू है? ये है दो एक्स की, यानी दो एक्स बराबर सोलह, तो एक्स बराबर सोलह बटा दो यानी कि आठ किलोमीटर प्रति घंटा। अगर x की वैल्यू आठ हो गई तो तीन एक्स की कितना होगी आपको खुद पता हो जाना चाहिए कि भाई तीन गुणे आठ, तीन गुणे आठ कितना भाई, x की वैल्यू अगर आठ आ गई है तो तीन एक्स की वैल्यू क्या होगी, तीन गुणे आठ, तो कितना हो जाएगी डियर आप बताओ, चौबीस। हाँ तो हो जाएगी आपकी ये चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा। ओके हाँ बिल्कुल। तो ये क्वेश्चन अपने आप में बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था डियर। मेरे ख्याल से आप में से मैक्सिमम बच्चों ने जो इस वीडियो को बहुत अच्छी तरीके से देखे हैं, बिल्कुल भी मिस नहीं किए हैं, शुरू से लेके अंत तक देखे हैं, वो ये क्वेश्चन बिल्कुल लगा लिए होंगे। ओके तो मेरे ख्याल से मैक्सिमम बच्चों को ये वीडियो बहुत ही बेनिफिटेड होगा, बहुत ही लाभकारी होगा, बहुत ही मदद करने वाला होगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। अपने दोस्तों में भी ये वीडियो भेज दीजिए डियर, जैसे कि जो बच्चा घर पे है, तैयारी नहीं कर पा रहा है, कहीं भी कोचिंग नहीं, इंस्टीट्यूट ज्वाइन नहीं कर पा रहा, उसके लिए ये वीडियो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। अच्छे से इंजॉय करें, अच्छे से देखें और बिल्कुल अपनी पढ़ाई अच्छे से करते रहे, जिससे कि उसका भी सिलेक्शन बिल्कुल हो जाए। ओके हाँ तो अपने दोस्तों की भी मदद करिए, आप वीडियो को शेयर कर दीजिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लो, क्यों, जिससे कि नेक्स्ट वीडियो अगर मैं डालूं तो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ओके डियर, हाँ तो चलो ठीक है बच्चा पार्टी, आप जहाँ कहीं भी बिल्कुल ऐसे ही लगे रहिए, बिल्कुल स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए और ज़बरदस्त करते रहिए। ओके तो चलिए ठीक है, मिलते हैं नए लेक्चर में, तब तक के लिए love you, take care, bye bye, जय हिंद।